Hello student, welcome to BOTANY after CLASS. Mjpru University की सारी update पाने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन दबाना ना भूलें, इससे की सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपको मिल जाए, किसी जानकारी से वंचित ना रहे। तो यूपी डीएलएड सन 2024, btc सन 2024 का जैसे ही आपको पता लगा मॉर्निंग में देखिए काफी न्यूज़पेपर ने पब्लिश कर दिया कि भाई साहब अब इसका जो क्राइटेरिया है वो बदल गया है। अब आपको केवल ग्रेजुएशन ना चाहिए होकर ट्वेल्थ चाहिए होगा। केवल आपने ट्वेल्थ पास किया, बारहवां पास किया और आप डीएलएड के फॉर्म को भर सकते हैं। देखिए ये संशोधन हुआ है, आपको बता दूँ मैं, कोर्ट ने जो फैसला दिया है उसके बाद में आग की तरह ये बात फैलने लगी और बच्चे परेशान होने लगे, क्योंकि काफी यूट्यूबर क्या है व्यूअर्स के चक्कर में उसको अधूरा अधूरा बता देते हैं और ऐसे टाइटल लगाते हैं जिससे कि बच्चे पढ़ के ही परेशान हो जाते हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूँ, कुछ यूट्यूबर को मैंने अभी देखा था, उसमें लिखा था कि फॉर्म हो गए बेकार, सारे फॉर्म निरस्त, फीस नहीं आएगी वापस। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसे कि मैंने आपको बताया था अपने टाइटल में कि फीस का क्या होगा उसका भी प्रोसेस बताऊँगा, एंड आपके जो फॉर्म है उसका क्या होगा, आपको फिर से फॉर्म भरना होगा या फिर वही फॉर्म आपके काम कर जाएँगे। देखिए आपको बता दूँ कि जब भी सरकार के द्वारा कुछ भी चेंजेस किए जाते हैं, कभी भी किसी भी, अ, फॉर्म में जो भी आपकी नोटिफिकेशन निकला होता है उसमें बदलाव किया जाता है, तो उस नोटिफिकेशन में सुधार किए जाते हैं। अब क्या हो सकता है कि उसी साइट पे जाके आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, आपने देखिए फॉर्म भरा होगा तो आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त किया होगा, तो वो रजिस्ट्रेशन नंबर अपने पास संभाल के रख लीजिए। अगर हो सकता है कि सरकार का ये फैसला हो कि वो फॉर्म, देखिए नोटिफिकेशन तो आपको पता है कि ये वाला कैंसिल होना है, नया नोटिफिकेशन जारी होगा, क्योंकि अब उसमें नए साइट पे भी नया संशोधन किया जाएगा, क्योंकि अब वहां पे जो ट्वेल्थ का अभी तक क्या आ रहा था, आपका ग्रेजुएशन का आ रहा था, आपने पता है CGPA वाईजीपीए में काफी बच्चे परेशान थे, तो उसमें काफी दिक्कत हो रही थी, लेकिन अब उसमें क्या है कि उसमें सुधार किया जाएगा। ठीक है, अब ट्वेल्थ ही है तो उसमें अब एक्स्ट्रा मार्क रह जाएंगे आपके अगर आप ग्रेजुएशन किया है, वैसे मांगा ट्वेल्थ ही जाएगा। ठीक है, तो अब क्या है, देखिए काफी बच्चे कर, ये सीधे सीधे परेशान हो रहे हैं कि हमारी फीस का क्या होगा। तो फीस के बारे में बता दूं, देखिए पहले आपको फैसला दिखा देता हूं। उस फैसले में जो भी यहाँ पे देखिए गवर्नमेंट की साइड से पता प्रा-, प्राप्त हुआ है, उसमें सीधा सीधा ऐसा कुछ भी नहीं लिखा कि आपकी फीस बेकार हो जाएगी या फिर फॉर्म बेकार हो जाएंगे। ठीक है, तो आपको देख रहे हैं ना, ये, ये पूरा पूरा कोर्ट का नोटिस था, इसमें सारा स्पष्ट कर दिया गया कि किस किस मामले पर चर्चा की गई थी और क्या क्या फैसले दिए गए हैं। ये आपको मैं सीधे सीधे टेलीग्राम पर सेंड कर दूंगा, आप वहां पर जाकर आराम से पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, जब ऐसा इसमें लिखा ही नहीं है कि आपकी फीस बेकार होगी तो आप लोग क्यों घबरा रहे हैं। आपको बताऊं मैं, भारत सरकार की तरफ से या उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से जब भी कोई update होती है ना, तो उसमें ऐसा नहीं है कि बच्चों का फीस बेकार कर दिया जाएगा। तो आपका फीस जो है आपके रजिस्ट्रेशन नंबर से ही सीधा सीधा लिंक है। जैसे ही होता है उसमें कि संशोधन किया जाता है तो रिन्यूअल होगा तो आपको बस सीधे रजिस्ट्रेशन नंबर मांगेगा, तो वो सीधे सीधे आपकी फीस वहां पर लग जाएगी। आपको एक ऑप्शन भी आएगा कि आप ऑटो फिल कर रहे हैं, आपको पहले से फिल चु-, कर चुके हैं ना ये फॉर्म, तो वहां पे आप केवल रजिस्ट्रेशन नंबर लिखेंगे और आपकी फीस वहां पे हो जाएगी। अब फीस कम होती है या ज्यादा होती है ये तो जब फॉर्म आएंगे तभी बताएंगे, नया नोटिस आता है तब बताएंगे। लेकिन अभी मैं आपके लिए ये बताता हूं कि हो सकता है कि आपका सीधे सीधे refund भी हो जाए बैंक अकाउंट में, जो भी आपने सोर्सेस में फीस कटवाई हो उसमें वो refund भी कर दिया जाएगा और आपका मैसेज, ये मैसेज आपको मिलेगा। अब काफी बच्चे कह रहे हैं कि हम साइबर कैफे से भरवाए थे तो पैसा उनके पास ही आएगा, लेकिन आपके पास में इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। और नहीं आया तो आपको रजिस्ट्रेशन करते समय नया जब आप फॉर्म भरेंगे ना तो आपको पता लगेगा, वहां पे एक ऑप्शन भी होगा कि आपने पहले फॉर्म भरा है, आप फीस चाहे तो यहां से कटवा सकते हैं। तो ऐसे आप फीस कटवा सकते हैं। तो आप बिल्कुल निश्चित हो जाइए कि आपकी फीस बेकार नहीं होगी। और हंड्रेड वन परसेंट मैं आपको बता रहा हूं कि जो भी बढ़ती है या घटती है वो फीस आपको हो सकता है पे करना हो, लेकिन बाकी कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो आप लोग घबराइए मत, इंतजार कीजिए। लेकिन जो नए फॉर्म भरने वाले बच्चे हैं तो उनको बता दूं मैं कि अभी आप फॉर्म मत भरिए, ठीक है। अब जब आपको पता ही है कि इसमें नोटिफिकेशन में सुधार होगा, बदलाव हुआ है, तो फिर आप दिक्कत क्यों ले रहे हैं। अब देखिए एक बच्चे ने भर दिया, ये मैं आपको दिखा देता हूं, उसका नाम महिमा चौधरी यहाँ पे दिखा है। तो इसमें क्या है कि अब इसकी दिक्कत होगा, ये सीधे सीधे मुझे कमेंट करेगी अभी कि सर ऐसा ऐसा मेरा फीस तो कट गया था। तो मैं आपको बताऊं, आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है जो मैंने विलर किया है यहाँ पे, वो रजिस्ट्रेशन नंबर अपने पास संभाल के रख लीजिए। जब भी आपका नया फॉर्म भरा जाएगा उसमें ये पूछा जाएगा, जैसे ही आप इसको फिल करते हैं फिर आपकी फीस वहीं पे ऑटो फिल हो जाएगी। तो आप दिक्कत मत कीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं, आप परेशान मत होइए। मैं हंड्रेड परसेंट आपको बता रहा हूं कि ये सुधार होगा। मिलते हैं जैसे कोई update आता है। Thank you for watching student, thank you for comment, thank you for support.